Hey plantaholics, welcome back to my channel. Hope you are doing well. Friend, this video is all about top 20 heavy flowering plants to grow through cuttings in the month of January. तो आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही खूबसूरत से ऐसे heavy flowering plants दिखाऊंगी जो कि पूरे January मंथ में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे और आप इन्हें cutting से भी बहुत आसानी से लगा सकते हो। तो सबसे पहला जो आप प्लांट देख रहे हो ये है एस्टर के, और इन सभी plants को मैंने सीडलिंग से लगाया था और आप इनमें कलर्स भी देख सकते हो। दो में तो सिमिलर निकला है लेकिन दो चेंज निकले हैं, मतलब तीन न्यू कलर्स निकल आए हैं। तो इसे आप बहुत ही आसानी से छोटी सी cutting ले लीजिए, इसे नॉर्मल सी garden सॉइल में आप लगा देंगे तो बिना रूटिंग हार्मोन के ये cutting आपकी लग जाएगी। इसके बाद जो आप नेक्स्ट flowering प्लांट देख रहे हो ये है यूफोरबिया मिली का। और फ्रेंड्स आप इस समय भी देख सकते हो मेरे इन plants में कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है, न्यू बैच ऑफ flowers भी निकल रहे हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये देसी यूफोरबिया मिली का प्लांट है और ये मैंने देख सकते हो आप फ्रेंड्स एक cutting इसी प्लांट की लगाई थी जो कि येलो वाली है, जो कि हाइब्रिड वैरायटी है। तो आप भी cutting से न्यू न्यू plants को बना लीजिए, क्योंकि कई बार ये होता है कि मदर प्लांट ख़राब हो जाता है, एक लाइफ स्पैन के बाद इनकी जो लाइफ होती है वो ख़त्म हो जाती है। तो आप इन plants को cutting से भी बचा सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering प्लांट देख रहे हो ये है petunia का। ये मेरा ब्लैक petunia का प्लांट है। इन्हें भी फ्रेंड्स आप cutting से और सीड्स से भी लगा सकते हो, लेकिन सीड्स के लिए तो फ्रेंड्स अभी आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, लेकिन आप इस समय इनको cutting से लगा लीजिए। जो भी कलर आपके पास नहीं है या फिर आप और भी कलर्स को मतलब अपने आप plants को बढ़ाना चाह रहे हो सिमिलर ही कलर को, तो आप इस समय इनको cutting से लगा लीजिए। तो ये पूरे स्प्रिंग तक फ्रेंड्स अभी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे। अभी तो पीक ऑफ विंटर चल रहा है, बहुत ही ज़्यादा जो वेदर है बहुत ज़्यादा ठंडा है, लेकिन इनकी जो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होगी वो अभी स्प्रिंग टाइम में काफ़ी अच्छे से ये plants करेंगे। तो आप बेहतर इनके न्यू न्यू plants बना लीजिए। इधर जो आप नेक्स्ट flowering प्लांट देख रहे हो ये है कैलेंचो के फ्रेंड्स। इन्हें मैंने काफ़ी सारे plants इनके cutting से तैयार किए हैं। ये जो आप plants देख रहे हो ये सभी के सभी मेरे cutting से ही तैयार किए हुए हैं और इन सब में अब बर्ड्स भी निकलना शुरू हो गई। आप ये भी देख लो, सबको मैंने cutting से तैयार किया है। कुछ में सेम कलर की कटिंग्स लगाई है, कुछ में डिफरेंट है। आप देखते हैं ये कितने अच्छे से आगे चल के इनमें फ्लावरिंग होगी या फिर ये कितने अच्छे से घने हो जाएंगे। तो आप भी इस समय कलंचों को चाहो तो फ्रेंड्स आप इसको लीव्स के भी थ्रू लगा सकते हो, नहीं तो आप इसकी cutting लगा लो। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering प्लांट देख रहे हो ये है carnation के। carnation फ्रेंड सबसे ज़्यादा मुझे खूबसूरत dianthus फैमिली में प्लांट लगता है। dianthus में भी आपको मल्टी पेटल हो जाएगा, carnation हो गया, नॉर्मल dianthus हो गया, लेकिन ये जो carnation के flowers होते हैं काफ़ी ज़्यादा गठे से लगते हैं और बहुत ही ज़्यादा देखने में खूबसूरत से लगते हैं। तो आप इसे भी cutting के थ्रू अभी बना लो। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering प्लांट देख रहे हो ये है स्टॉक्स के। स्टॉक्स भी बहुत ही ज़्यादा beautiful सा लगता है, इसको भी आप cutting से इस समय तैयार कर सकते हो। ये सभी जो आप plants देख रहे हो ये सारे ही मेरे सीडलिंग से तैयार किए हुए प्लांट है। इसमें सिंगल पेटल भी है और डबल पेटल के भी हैं। तो अगर आपको इसकी cutting मिल जाती है तो आप cutting से लगा लीजिए। तो फ्रेंड्स अभी ऐसा नहीं है कि winter flowering plant सिर्फ विंटर सीजन में ही करते हैं फ्लावरिंग बहुत अच्छे से। इनकी जो बहुत अच्छे और हैवी नंबर में फ्लावरिंग होगी। वो अभी स्प्रिंग टाइम में फेब एंड से लेकर पूरा मार्च से अप्रैल तक ये बहुत अच्छे से, अर्ली अप्रैल तक बहुत अच्छे से इनमें फ्लावरिंग होगी और कुछ तो मई तक भी करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering प्लांट देख रहे हो ये है primrose के। इन्हें फ्रेंड्स आप नीचे से रूट डिवीजन के थ्रू भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर से ज़रूर लगाइएगा। इधर जो नेक्स्ट flowering प्लांट आप देख रहे हो ये है इम्पेशन के। इम्पेशंस काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत से लगते हैं। ये तो चारों के चारों मेरे प्लांट जो हैं वो सीडलिंग से तैयार किए हुए हैं। इन्हें भी आप cutting से बहुत आसानी से लगा सकते हो। बस पानी का आपको ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा एक्सेस में वाटर इन्हें नहीं मिलना चाहिए। अगर एक्सेस होगा या बिल्कुल सुखा के डालेंगे तो भी ये प्लांट ख़त्म हो जाएगा। तो थोड़ा सा आप सेकुलेंट वैरायटी होती है तो थोड़ा सा ध्यान दे के डालिएगा। इधर जो आप नेक्स्ट प्लांट देख रहे हो ये है ऑर्नामेंटल kale के। इन्हें भी आप cutting से बहुत आसानी से लगा सकते हो। बहुत ज़्यादा देखने में खूबसूरत से लगते हैं, flowers का बिल्कुल एक लुक क्रिएट करते हैं और नॉन एडिबल प्लांट होता है, कैबेज की फैमिली का होता है, तो इसे भी अपने garden में ज़रूर से ज़रूर लगाइए। काफ़ी ज़्यादा देखने में ये खूबसूरत से लगते हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering प्लांट देख रहे हो ये है pansy के। इन्हें भी आप cutting से बहुत आसानी से लगा सकते हो। बहुत क्यूट से इसके flowers देखने में लगते हैं क्योंकि बटरफ्लाई शेप के होते हैं, थोड़े अनयूजुअल सा इनका शेप एंड स्ट्रक्चर होता है पेटल्स का। ये सब सीडलिंग से मेरे तैयार किए हुए प्लांट है। ये वाला जो उधर आपने पहला देखा था उसको मैंने ख़रीदा है। ये सारे तीनों प्लांट सीडलिंग से तैयार किए हुए हैं और भी मेरे पास हैं इनके, लेकिन अभी उनमें flowering नहीं हो रही है। आप इसका फ्लावर का साइज़ देख सकते हो कितना ज़्यादा बड़ा सा खिला है, तो इसको भी आप cutting से ज़रूर से ज़रूर लगा सकते हैं। तो इन्हें ज़रूर लगाइएगा अपने January garden में। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering प्लांट देख रहे हो ये है बिगोनिया का। बिगोनिया भी बहुत ही ज़्यादा beautiful सा लगता है, ना सिर्फ इसके flowers देखने में खूबसूरत से लगते हैं बल्कि इनकी जो लीव्स को भी आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा कलरफुल से लगते हैं। कभी आपको ऐसे डार्क मरूनिश लीव्स मिलेंगी, नहीं तो रेड में मिलेंगी, ग्रीन जो कि वाइट फ्लावर वाले में होती है उसमें आपको ग्रीन मिलेगी। तो बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट देखने में लगता है, तो इसे भी ज़रूर लगाइएगा। इधर आप जो नेक्स्ट flowering प्लांट देख रहे हो ये है डहलिया के। फ्रेंड dahlias को भी आप ट्यूबर्स के थ्रू भी लगा सकते हो, नहीं तो आप cuttings के थ्रू बहुत आसानी से इसको लगा सकते हो। तो इसे भी आप cutting के थ्रू अभी लगा लीजिए। फेब से लेकर मार्च में ये बहुत अच्छे से flowering करते हैं। अभी आप देख सकते हो मेरे ये सारे के सारे प्लांट में अब बर्ड्स आना निकलना शुरू हो गई हैं। तो आप इसको चाहो तो जब भी आप इनको अगर बुशी बनाना चाह रहे हो तो आप इनकी प्रूनिंग करके वो हिस्सा ना फेंक के आप उसकी cutting लगा सकते हो, वो भी लग जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering प्लांट देख रहे हो ये है calendula का। ये भी cutting से बहुत ही आसानी से लग जाता है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत प्लांट देखने में लगता है, इकट्ठे कई सारे flowers खिलते हैं, तो इसे भी आप ज़रूर अभी cutting से लगा लीजिए। और cutting जब भी लगाते हैं फ्रेंड्स, कुछ ऐसे plants होते हैं जिनमें अगर आपके पास फंजीसाइड पाउडर है तो cutting के नीचे वाले हिस्से में सेफ साइड भी लगा देंगे ना तो वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो वो भी आप कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering प्लांट देख रहे हो ये है bougainvilleas के। Bougainvilleas पेरेनियल flowering प्लांट होता है, उसको आप किसी भी सीज़न में लगा सकते हो। इधर भी आप देख सकते हो मेरे इन प्लांट में flowering बहुत अच्छे से हो रही है, तो आप अभी भी bougainvilleas की थोड़ी सी पुरानी cutting को ऑप्ट करिएगा, सिक्स टू सेवन इंचेस की। ये आसानी से बिना किसी रूटिंग हार्मोन के लग जाती हैं। तो जो भी कलर्स आपके पास नहीं हो तो आप इस प्लांट को भी एक कलेक्शन अपना बनाइए, काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है। मुझे इसका कलेक्शन करना अच्छा लगता है, तो मैंने भी आपको किए हैं कुछ सारे कलर्स को ऐड अपने garden में। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering plant देख रहे हो ये है पॉइंसेटियाज के। ये बहुत ही आसानी से cutting से लग जाते हैं, लेकिन इसकी cutting जब भी आप लगाएं तो फंजीसाइड पाउडर को cutting के नीचे वाले हिस्से में लगा दीजिए और लीव्स जो होंगी वो मैक्सिमम आप रिमूव कर दीजिए ताकि जो cutting हो वो बहुत ही आसानी से लग जाए, उसका सक्सेस रेट जो हो वो आपका बढ़ जाए। तो इस तरीके से आप इसकी भी cutting को लगा सकते हो। काफ़ी सारे खूबसूरत कलर्स में आपको ये मिल जाएगा और पेरिनियल बाय नेचर होता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये विंटर सीजन तक ही आपके पास रहेगा, समर्स में भी ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है। बस इसकी जो पत्तियां होती हैं उनका कलर चेंज हो जाता है, वो ग्रीन कलर की हो जाती है, नहीं तो ये जो प्लांट होता है काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत सा लगता है, ऐसा नहीं है सिर्फ विंटर्स में आपके पास रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering plant देख रहे हो ये है हिबिस्कस के। हिबिस्कस को भी आप cutting से बहुत ही आसानी से लगा सकते हो। देसी हिबिस्कस तो फ्रेंड बहुत आसानी से लग जाता है, तो आप इसकी भी cutting को लगा लीजिए। देसी हिबिस्कस में बहुत सारे flowers आपको एट ए टाइम मिलते हैं, उसमें कलर्स भी बहुत सारे आपको मिल जाएंगे। इस तरीके का रेड है, पिंक है, वाइट है, तो आप इसको ज़रूर से ज़रूर इस समय cutting से लगा लीजिए। अगर आपको इकट्ठे बहुत सारे flowers अपने garden में पसंद हैं तो हिबिस्कस को आप ज़रूर से ज़रूर लगा लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering plant देख रहे हो ये है देसी गुलाब। देसी गुलाब फ्रेंड बहुत आसानी से cutting से लग जाता है बिना किसी रूटिंग हार्मोन के। आप चाहो तो इधर ठंड के सीज़न में लगाओ, नहीं तो आप एकदम गर्मी जो बहुत ज़्यादा होती है, मैंने मई के टाइम में भी इनकी cuttings को लगाया था तो भी लग जाई थी। आप लोग के साथ वीडियो भी शेयर किया था तो वो भी लग गई थी। इसकी cutting बहुत आसानी से लग जाती है, तो आप इसे ज़रूर से ज़रूर लगाइए। एक फ्रेगरेंट flowering plant होता है, खुशबू इसकी बहुत ही ज़्यादा सूदिंग और माइल्ड सी होती है और इकट्ठे काफ़ी सारे flowers आपको बनाकर देता है। और इसमें भी flowers का काउंट, जो पेटल्स का काउंट होता है, काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है इधर विंटर सीज़न में। तो इस प्लांट को बिल्कुल भी cutting से लगाना ना भूलें। आपका garden काफ़ी ज़्यादा देखने में तो खूबसूरत सा लगेगा लगेगा, इसकी जो खुशबू से भी बहुत ही अच्छा आपके garden का एनवायरनमेंट लगेगा। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering plant देख रहे हो ये है dianthus के। dianthus cutting से बहुत आसानी से लग जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा हार्डी बाय नेचर के होते हैं। आप इन्हें साल उस साल भी बचा सकते हो। ये भी एक ऐसा प्लांट है जो कि सिर्फ और सिर्फ आपके पास विंटर्स में नहीं, पूरे साल आपके पास रहेगा और इसमें flowering भी लंबे समय तक होती रहती है। तो इसके भी आपको जो भी कलर्स मिल जाते हैं तो आप उनको cutting से इस समय लगा सकते हैं, cutting आसानी से लग जाती है। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering plant देख रहे हो ये है verbena के। ये जितने भी फ्रेंड्स आप verbena के plants देख रहे हो सभी के सभी जो भी मैं आगे भी दिखाऊंगी सीडलिंग से ही लगाए हुए हैं, जो कि बहुत अच्छे अच्छे कलर्स, कुछ में तो फ्रेंड्स सिमिलर ही निकला, लेकिन ये कलर आप देख लो कितना ज़्यादा खूबसूरत सा लग रहा है। तो आप सीडलिंग से भी इन plants को लगा सकते हो, cutting से भी लगा सकते हो। सीडलिंग्स भी अगर फ्रेंड्स आपको मिल जा रही है तो आप लगा लीजिए, ऐसा नहीं है कि सीडलिंग्स को काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, एक महीना तो लगेगा स्टैब्लिश होने में। उसके बाद flowering ये बहुत अच्छे से स्प्रिंग टाइम में करेंगे, नहीं तो आप cutting लगा लो, छोटी से छोटी cutting भी इसकी लगाओगे आसानी से लग जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट जो आप flowering plant देख रहे हो ये है मैरीगोल्ड के। तो मैरीगोल्ड तो एक ऐसा सदाबहार विंटर का पौधा होता है जो कि थ्रू आउट द ईयर आपके पास बना रहता है। बहुत अच्छे से आप इसकी cutting से आप इसको लगा सकते हो। सीड से भी इसका जर्मिनेशन बहुत ही आसानी से हो जाता है। जस्ट आप इसके सूखे flowers को थोड़ी देर plants पे लगे रहने दीजिए, बस उसको छिड़क देंगे सॉइल में, आसानी से आपको न्यू plants मिल जाएंगे। तो आप इस प्लांट को भी अभी cutting से लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपने आज तक कौन-कौन से plants को cutting से तैयार किया है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप अभी जुड़े हो मेरे इस चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Hope you like the video. Thank you so much.